पूर्व किसान के बहुत बड़े मंत्रा लाएका काम उन्हें समाला वा था किसान क्या बूलते मैं सबस्कों क्रशी मंत्रा लाए और उसमें यह बहुत सारी योजना लेकर काया थे बढ़ाई दीजिए आपको भी और यह मानी नरेन सिंग जी बढ़ाई देंगे बैन आपको बहुत बहुत बढ़ाई बहुत शुपकानना है निश्वर आप पर क्रपा करे आपका परिश्रम सफल हो और आप अपने आपको भी आगे बढ़ाए और अपने गाओं को और अपने सहयोग और परिवार को भी आगे बढ़ाए बहुत बढ़ाई जहांज भी तरफ से बैटे वह भी बधाय जा रहे हैं मैं अब आप अनुप्पूर की तरफ चलना चाहूँगा अनुपूर लेखाएं अनुप्पूर में सुष्टी ज्यानवती सिंग शाम जी उपस्तित हैं, सुष्टी ज्यानवती सिंग जी, सर आपके द्वारा आपके द्वारा बगवान विर्शा मुंडा स्वरोधगार योजना के अंतरकत साथ लाग चालीस हजार के रिन प्रात करता हुए कपड़ा दुक आपको अनुभू है इसका? जी सर पहले से काम करते हो इस लाहिन में? जी सर चलिए हमारी तरफ से बहुत बहुत बढ़ ही आपको मानिन तोमर साब भी बेटे हैं, एदल सिंग कंसाना जी, राक्य सुकला जी, पूरा मंच, जोड़दार तालिया बजा है हमारी बहन के लिए देखो कपड़े की दुकान, अब हमारी बहने भी चला रही है, और योजना भी कित्ती बढ़िया, भगवान बिर्सा मुंडा योजना है यह, आप जो सुन रहो हो इसमें से, अपने अपने रोजगार के लिए आप भी ऐसी लाइन में जा सकते हैं, दमो चलते हैं, दमो इस पूजा यादव जी मानिय मुख्यमंत्री जी से कृप्या चर्चा करिए, पूजा जी बढ़िया आपको कौन सब, मानिय मुख्यमंत्री जी को मिल नमस्कार, पूरे प्रदेश वाले को नमस्कार करो एक बार, सारे लोग आपको देख रहे हैं, जोड़दार तालिय आरो प्लांट डाल रहे हैं, आपका दमो में मार्केट मिल जाए रहे हैं जी सर, मिल रहा है, पहले कभी काम किया आपने, सर, पहले से चालू था और इस से आँगे बढ़ाया है, अच्छा पहले से चालू था और आगे बढ़ाया, चलुआ आपकी हिमत की जाद देना जाए दीजिए भिया, सभी लोग तारिक बजा करके, श्रीमती योगित, बढ़वानी तरफ चलते, निमाड़, बढ़वानी से श्रीमती योगिता पाटिदार जी है सर, और आपके द्वारा सत्रा लाक रुपे का रिन प्रदान मंत्री रोजगार सुजन कारिक्रम के अंत आपको, नमस्ते भाई साब, बहुत बहुत धन्यवाद बधाई के लिए, मुझे एक बूटिक चलाने के लिए और एक ट्रेनिंग सेंटर चलाने के लिए, ये जो रिंप्राप्त हुआ है, बहुत अच्छा, किसी ने पैसे विस्ते तो नहीं लिए, कोई बदमाशी तो नह नहीं सर, हम लोग इतने सासल और नीडर हो गए है, बहुत अच्छा, तालिय वजा, मोदी जी की सरकार में ये हिम्मत चाहिए, कोई आपनी योजना में फाल्तु पैसे होई से ले तो अपने को बताना है, सस्पेंट कर देंगे, छोड़ेंगे नहीं उनको, एक बार आपको बढ़ा है, सबसे सुरू में मैं समू से जुड़ी हूँ, बहुत अच्छा, कितने लोगों को रोजगार दे रहे हैं, तीस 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 लोगों को रोजगार दे कि आज सबसे बड़ी बात तो मेरे लिए कि अधर मेरे साथ बैठे मंत्री बेठे बात तो बिल्कुल बहना आप में सही हूँ आपको बहुत बहुत बदाई बहुत बहुत बदाई जो रिड मिला है उससे आपका कारोबार आपके परिश्रम से दिन दुना राज चोगना बढ़े और आप अपने परिवार को अपने छेत्र को आगे बढ़ाए 2047 में भारत को विक्सित बनाना है ये प्रधान मंदरी नरेंदर मोधी जी का आवान है इस आवान को पूरा करने में हमारे मुख्यमंदरी जी लगे हैं आप भी अपने पेरों पर खड़े हो जाएं और विक्सित भारत के इस महान अभियान में आपका महत्मूर योगदान हो आपको पुरा बहुत बहुत बढ़ाई और भविषय के लिए बहुत बहुत शुप कामनाई आपके इस सुवाशिस के लिए बहुत बहुत धन्ड़िवाद मुख्यमंत्री जी समवात के लिए आपके तेज और ओजस्विता से मद्रप्रदेश विकास की नई इबारत लिख रहा है आईए जोड़ार तालियों के बीच हमारे बीच उपस्तित हमारे कारेकरम के मुख्यतिती प्रगतिशील मुख्यमंत्री जी से निविदन करें कि वे हम सभी को आशीर वश्णों से अभी बूत करें जोड़ार तालियों के साथ आगरे करो यार चम्बल की तालियों से जैसे पहले बजी थी और जोड़ार और थोड़ी तागत से बुलपढ़िया वारे की जोड़दार तालिय वजाय हमारे अपने नेता मानी नरेंसिंग तोमर जी के लिए जो लगातार हम जैसे ऐसे कई कारिकरताओं का मान बढ़ाते संबान बढ़ाते हैं एक बार जोड़दार तालिय वजा करें पूरे मंच का अभी जन्दन करें और जैकारा लगाएं तो ऐसा लगाएं कि गगन चुम्बी होना चाहिए ऐसा लगें कि हां हमारे साथ आस्मान दूर भगवान गोपाल और भगवान महाकाल भी सुनें कि कहां बेठे हैं वो लगोपाल क्रश्ण भगवान की महाकाल महराज की भारत माता की आज के इस कारिकरम में अभी अभी जन्होंने हमारे बीच लगाता रहा हम जैसे कारिकरतों का मान बढ़ाते वे चाहे किसी दाहितुमें हम रहें हमारे बीच हमारे यशश्वी विदानसवा अद्यक्ष जो विविन दायतों का निर्वन करते हुए आपके विधायक भी है और पूरे प्रदेश की हमारे विदानसवा के यशश्वी अद्यक्ष भी मानि नरेन सिंग तोमर जी मैं आपका वंदन करता हूँ अभी नंदन कर से आए और नवीन और नवकर्णी उर्जा के यसाश्री मंत्री मानी राके सुकला जी आपका भी अभिनंदन है इस अउसर पर यहां डक्टर योगेश पाल गुपता जी जिलाद्यक्ष भाजपा मुरेना सर्ला रावज जी जोरदार बहन के लिए तालिया बजाए विधायक सवलगाड जिला पंचायत के अध्यक्ष भाजपा जी जोरदार अभिनंदन करे गिर्राज जी का मुंसिलाल जी हमारे पुराने नेता पुर्व मंत्री मुंसिलाल जाटाओ जी किसान मोर्चा के अध्यक दरसन सिंग चोधरी जी यहां के संगधन के प्रभारी जैश सिंग जी कुस्वा हमारे पुर्व सांसत पुर्व महापोर असोक अरगल जी इस अवसर पर रगुनाज कंसाना जी अभिनंदन करे कंसाना जी का भी सुवेदार हमारे साथ विधाय करें सुवेदार जी किदर है सुवेदार जी सुवेदार जी का अभिनंदन करें परसुरा मुद्गल जी राकेश मवई जी कहा है राकेश जी राकेश जी का अभिनंदन कमलेश जाटाओ जी वारेलाल जाटाओ जी सत्रपकास सकवार जी आप सभी पूरुजिलाद्यक से अनूप सिंग बदोरिया जी और अब नाम खतम होगा तो यह जाने इनका काम जाने मेरे को मालूम नहीं है मेरी अपनी ओर से समूचा मंच नाम आपने दिये लिख करके आएक बार पूरे मंच का अभिदन्दन करें जोड़दार ताली बजाते सभी मंच के लिए सच में आपको सबको प्रणाम करता दोनों हाद जोड़कर आपके प्रेम इसने का अभिवूत हूँ जो आपने दिल से स्वागत किया ऐसा लगा कि मैं अपने घर में आ गया हूँ अपने परिवार में आ गया हूँ यह परिवार का अनंद आप से जो मिला है मैं बाबा महाकाल की नगरी से आता हूँ कई बार अब वैसे मुरेना आने का मोका मिला है लेकिन दिल खोल करके जो आपने अभिदन्दन किया मैं आपको प्रणाम करता हूँ एक बार फिर आपके इस मन से किये गए सतकार का सदेवरिनी रहूँगा मैं आज के सवसर पर ये कारेकरम में दो हिस्से किये गए दो हिस्से इस प्रकार से एक हिस्सा हमारा आज का रोजगार दिवस के कारेकरमों का भी जोड़ा है और दूसरा हिस्सा हमने एक करम चालू किया नई सरकार के बनने के बाद हमारे अपने संभागों के अंदर जिले के सभी कलेक्टर और जन प्रतिंजियों के साथ उनके अपने छेत्र के अलग-अलग कामों के ले करके वो जो योजना बना रहे हैं जिस छेत्र में हमको आगे बढ़ना है उसकी बात उसी जगे पर होना चाहिए उसी भाव के अधार पर आज आपनी चंबल की बात चंबल में करने के लिए आये हैं इस करम को हमने जारी रखा है कि अब हमारे कामों को ले करके हम केवल भुपाल में बेट के बात नहीं करेंगे जहां की बात महा करेंगे वो जबाबदार रहेंगे उसी काम को आगे बढ़ाएंगे ये परंपरा हम इस्ताबित करना चाहते है इसी सिलसिले में इसके अलग-अलग हिस्से भी है लेकिन मैं सबसे पहले ककनमट बटेशोर धाम सनिश्चरा मंदिर में जब टूरिजम का चेर्मेन आया था बनके आया था उस समय हमने मानने मरेन सि जी भाई साब की मुझूद्गी में कुछ काम किये थे लेकिन अभी काम के बारे में आपने अग्रह किया है और ये बात तो मैं भूल भी नहीं सकता हूं कि मैं समराड विक्रमादित की नगरी से आता हूं और मुझे इस बात की जानकारी है कैसा माना जाता कि 2000 साल पहले सनि पूरे संसार में अलग रूप में दिखाया क्योंकि विदेशिया आकरांता हूं हमारे इस देश की विशेषता भी है कि हमारे यां सभी छेत्रों में हमारी संसकती में लगातार आगे बढ़ने की संसकती है हम सरवे भवन्तु सुखिना सरवे संतु निरामाया सबका भला चाहते हैं लगातार आगे बढ़ते हैं और अपने जीवन के ऐसे संसकार हमारे हैं कि हमारे संसकार में हम अपने जीवन में परिवार को आगे बढ़ाते बढ़ाते हमारी परियाप रूप से परिवार की चिंता भी करते हैं जिसको कुटम्ब परंपरा के नाते से हम जानते हैं और हमारे जीवन में जो हमको चाहिए उसके चाहने के बावजूद भी कुछ बचा के लेके चलते हैं जिसके कारण से दुनिया में हम हर काल में हर युग में सम्रत भी हैं सु संस्क्रत भी हैं और सभी प्रकार से लोगों को अलग प्रकार से सुखी संपन दिखाई देते हैं लेकिन हमारी संस्क्रति की ऐसाच्छाई को हजारों साल से कई आकरांता उनकी आखों में खटकते हैं इसलिए जब मोक वो हमको परिशान करते हैं वो हमारे देश की सिमाओं में अतिक्रमन करते हैं लेकिन मुझे इस बाद की खुसी है चंबल के बहुत्रू के बलबूते पर हजारों साल से यहां के वीर सिपाईयों ने हर काल में हर युग में हर बार उनको मुहतोड जवाब दिया कभी वो जुक कभी वो रुके नि कोई बाधा उनको रोक नी सकी जब भी मोका पड़ा आज आजी 1947 के पहले हजारों साल से चंबल की धर्ती ने अपनी हिंदू संस्कति का मान बढ़ाया सम्मान बढ़ाया उसके हकदार यह हमारे पूरे चंबल सहित हमारे अपने छेत्र के निवासी है और आ बड़े कश्ट तो है दुख तो है लेकिन मुझे इस बात का गर्व और गोरोव भी है कि वो तब की बात होगी जो हजारों साल पुरानी या वो 2000 साल पुरानी बात होगी या परसो भी हमारे 36 गड़ के अंदर नक्सलाइट लोगों ने हमला किया तो हमारे भधोरिया जी न कि आपने जान की बाजी लगा करके जो सूरवीर अपनी धर्ती को गोरानवित करते हैं वो समुची संस्कती में पूझे जाते हैं हम सम्मान से उनको जीवने पर इसमरंड करेंगे मैं आज इस बात के लिए धन्यवाद देना चाहता हूं कि विकास के मामले में लेकिन यसस् कोन भूल सकता है आज हम जिस प्रकार के दोर में चल रहे हैं प्रदानमंत्री कितने प्रकार से सोचते हैं यद्धपी मेरे पास तो बहुत बड़ा एजेंडा है मैं आज बात करने आया था अपने इस चंबल के अंदर के चंबल में जब दुनिया भर में हमारे उद्धोग लगेंगे और लोगों को रोजगार मिलेंगे हमने अपने इस संबंद में यहां के द्रस्टी से यहीं बात की है कि जब यहां पानी है बिजली है दिल्ली से पास की नजदी की है तो हमारे लोगों को अपनी खेती वाड़ी करते करते रोजगार के लिए अपने और दूसरे राज्यों में क्यों जाना पड़ेगा दूसरी तरफ क्यों जाना चाहिए और उद्धो का भी एक क्रम नहीं है अब गया जमाना के केवल एक फेक्टरी रेती है लेकिन एक फेक्टरी से जब बात हम करने गए तो दूसरी फेक्टरी की बात निकली यह बताया गया कि यह सक्कर फेक्टरी कोई पुरानी थी और सक्कर फेक्टरी में लगबक 56 करोड रुपया किसानों का बाकी है तो कोई अगर मिटिंग करें और किसानों का कोई बाकी हो तो कोई छोड़ सकते क्या हमने का आपका इम बनाया मुख्यमंत्री हो हमने का तुरंत उनका 56 करोड रुपया लोट मुरेना के लोग परेशान हुआ ये बरदास्त नहीं कर सकते आपकी जानकारी के लिए बता दे जैसे ही सरकार का गठन हुआ था और सरकार के बनने के आठ दिन के अंदर हुकुम चंद मिल के लगबग 4,000 से अधा भाई बेने 27 साल से कोड़ कोड़ में चक्कर खा रहे थे उन प्रदानमंत्री की मोजूद्गी में सभी का पैसा लोटाया है और यहां वही निर्णय किया कि केवल इंदोर का नी पूरे प्रदेश के अंदर कोई भी फेक्टरी चलते चलते बंद हो गई अगर किसी भी किसान का किसी मजदूर का किसी गरीब का कोई भी पैसा अगर बका का पैसा भी लोटाएंगे और आपके मुराना के मुरेना की सक्कर फेक्टरी का पैसा भी लोटाएंगे हम कोशिश कर रहे हैं आने वाले समय में यहां इसी स्थान पर अभी दो दिन पहले एक हमने बड़ा नेड़े माननी गड़कर जी के साथ किया लगबक 10,000 करोड के वि 2,000 करोड के विबिन प्रकार के काम अपने केवल चंबल और मालवा वाले छेतर में थे वो 2,000 हमारे माहकोसल के अर्थात लगबक 10,300 करोड के निर्मान कारियों का हमने भूवी पूजन परसो एक साथ किया विनन्न करे गड़करी जी के लिए जिनके माध्यम से अगर विका बगेर फोर लेन बनाएं बगेर बाइपास बनाएं निश्चित रूप से उनको जोड़ने की जरवत रहेगी इसलिए 10,000 करोड के नए निर्मान कारे का हमने भूवी पूजन किया मुझे एक और बात की ध्याने में आती है मैं यहाँ पर कोई राजनीतिक द्रश्टी से का लेकिन ये कटू सकती है अपने गौललेर के बेटे और भारत रत्न स्वरगी अटल भ्यारी वाजपाई जी के माध्यम से पूरे देश में सडकों का जाल जाल बीचाया गया था प्रदानमंत्री सड़क को कोई भूल सकता है क्या अटल ब्यारी वाजपई जी को कोई भूल सकता क्या है पूरे गाउंगों के अंदर जिस प्रकार से करांती लाये थे अटल जी एक और बाद निड़े उनने किया था के केवल सड़कनी नदी से नदी जोड़ करके भी गाउं गाउं का भला करने का मोका उनने ढूंडा था और उसी समय एक योजना बनी थी हमारे इस राजस्थान और मद्यप्रदेश की इस बॉर्डर पे लगेवे इलाके से पारवती, काली सिंद, चंबल, तीनों नदियों को जोड़ करके लगबक 12 जिले मद्यप्रदेश के और 13 जिले राजस्थान के इनको जोड़ करके ये पूरा छेत्र हरा भरा करने का प्लान बना था बड़े दुरभा के किसाथ केना पड़ रहा है कि 2003 में योजना बनी थी लेकिन 2003 के बाद 4 में मनमोन सिंग जी की सरकार बन गई, कांग्रेश की सरकार बन गई उनको छेत्र के लोगों से कोई लेना देना नी, किसान उसों कोई लेना देना नी इसलिए पूरी योजना को डब्बे में डाल दिया, बात के काल में फिर राजस्तान की सरकार बनी, जब मानि मोदी जी की सरकार बनी, तो भी उनने को डब्बे में डाल दिया, और हमारी योजना को परवान नी चड़ाया मुझे खुशी इस बात किये कि अभी इसी माननी मोदी जी की सरकार में मैंने और भजनलाल जी रायस्थान सरकार के मुख्य मंत्री ने और यसस्वी जलसक्ती मंत्री गजैन सिंग जी की मौजूदगी में पिच्चोत्तर हजार करोड की योजना का एमूई साइन हो गया है जिसके माद्यम से पूरा चंबल का बेज़ एक बार अभी जन्दन करें गजैन सिंग जी का और माननी मोदी जी का जिनके माद्यम से भविस्य में बहुत बड़े डेम की लगबख साथ डेम बनेंगे साथ बांधों के माद्यम से पीने का पानी और सिचई का पानी हमारे चंबल के बीढ़ोक अंदर तक जाएगा ताकि हमारी खेती और सम्रद्ध होगी तमाम प्रकार के उद्धोप भी आएंगे जब सडके बन जाएगी पीने का पानी मिलेगा बाकी सुविधाय मिलेगी तो समरद्धी के लिए और क्या चाहिए निश्चित रुप से उसी समरद्धी आती है इसमें और कुछ बचा नहीं है माने नरेन सिंग्जी भाई साब ने कहा है अभी जहां से हमारा रोड निकला वो छोटा था तो एलिवेटेड रोड की आपने बाहत कहिए मुरेना के लिए निश्चित रुप से भाई साब नितिन गड़करीजी के साथ मिल करके मुरेना का वो योजना को हम बड़ी संभावना है परेटन की तो धार्मीक परेटन पर भी बेवी अब में तो बाबा महाकाल की नगरी से आता हूँ बोलिया बाबा महाकाल महराजे की अरे जब से मोदी जी आये हमारे देवस्थानों की दुनिया कहां से कहां चली गई हमको अंदाज तो लगाओ क्या समय आया सांस्कतिक अनुष्ठान का बड़ा महा पर वो चल रहा है बाबा महाकाल के महालोग के लोकारपन के बाद उज्जेन की एकदम काया पलट हो गई आपने सबने भी देखा होगा लेकिन आप किवल महाकाल का नहीं है अभी अभी प्रभू राम चंद्रजी का आनंद हमने सबने देखा बोलो प्रभू राम चंद्रजी महाराज की क्या समय चल रहा है वर्तमान का अयोध्या का हमारे बाबा महाकाल की नगरी से तो मेरा संबन्द आता ये फिर वापस 2000 साल पेले समराट विक्रमादित ने अयोध्या में मंदिर बनाया था उस बनेवे मंदिर को 500 साल पेले बाबर ने तोड़ा उस तोड़े मंदिर को सुप्रीम कोट के माद्यम से भारत सरकार के उस सुप्रीम कोट के निने को लागू कराने में सरकार बनती है तो सरकार में बनने वाले में दम भी चाहिए उसकी ताकद भी होना चाहिए फेशले तो सुप्रीम कोर्ट देती है लेकिन लागू नहीं करा पाते हैं राजी उगांजी जी की सरकार थी सुप्रीम कोर्ट ने फेशला दिया था तीन तलाक का मुस्लिम बहनों की जिन्दगी में तलाग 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 तीन तलाग बोल करके जीवन उनका अंधिरे में डाल दिया जाता है लेकिन सरकार में दमनी था सूप्रिम कोड के लिए निर्णे को उस समय की कांगरेश की सरकार ने बदल दिया मुझे इस बात की खुशी है लगबक 35 साल पुराने फेसले को भी लागू कराने का माद्दा किसी में था तो 56 इंच वाले नरेन मोदी जी की सरकार में था हमारे बीच में से जो अभी मानने विदानसवा अध्यक जी है वो उस अपने मानने मोदी जी की सरकार में मंत्री रे चुके हैं वो गवात है उस बात के और मुझे खुशी इस बात की है एक फेसला फिर सुप्रीम कोट ने दिया के रामलला की जन्मस्थान के बारे में कोई संकानी है वो ही स्थाने जा भगवान ने जनम लिया वो ही गर्वगरह स्थान था जो वर्सों से हिंदू-मुस्लिमों को लड़ने का काम कांगरेस ने किया था मुझे इजवात की प्रसनता है कि भूमी पूजन के समय भी माननी मोदी जी गए थे और अभी भगवान के गर्वगरह में जाने के बाद भी उस मोके का निमंतरन पूरे देश में भेजा गया था सब लोगों को भेजा गया था लेकिन कांगरेस ने उस समय भी भगवान राम का विरोथ किया था और आज भी गर्वरह में भगवान के प्रवेश का नियोता ठुकरा दिया अरे दुर्भाकी की बात है, कितने अभागे हो तुम लोग, भगवान अपने गर्बगर में प्रवेस कर रहे हैं, अयोध्या में प्रवेस कर रहे हैं, और कहीं नी जा रहे हैं, और ऐसे भगवान के गर्बगर के निमंदर्ण, अरे आप अपन सब इस बात को जानते हैं, भा या तुम्हारे मन में पाप होता, तुम्हारे कोई अस्रद्धा होती, तुमको आजाने की मन में कोई भावना नहीं होती, तो चुप बेढ़ जाते, घर में रेते, लेकिन आप तो वो लोगों जो सदेव हिंदू का अपमानित करते हो, आपने नियोता ठुकरा के जो गलती कि ये सारे समाज माफ नहीं करेगा कभी कांगरेज को जो पाप उनने किया है, इतने बड़े हिंदू समाज का अपमान करने का पाप अगर आपने किया है, तो कीमत भी आपको चुकाना पड़ेगी, भगवान राम के बारे में आपका ये भाव रेता है, वोट के अधर पर लेकिन आप निमंतरण को ठुकराने वाले लिस्ट में सामिलो भाई साथ, आप माफ करना, कुछ दिन बाद आपको भी चुनाओं में जाना पड़ेगा, कुछ दिन बाद आपको भी जनता के बीच आना पड़ेगा, जनता बताएगी कि हमारे देवी दुका का अपमान करने वाला का इस्थान क्या होता है हम कोई उस मामले में कोई गुरेज नहीं करेंगे मुझे इस बात की प्रसनता है हाँ हमने भगवान राम के राम भक्तों को जाने मार्ग पर फूल विचाये थे हाँ हमने संस्कति में भगवान राम का इस्थान समझ करके नई शिक्षानिति के म उसको नकार के सकते हम अपने भगवान राम को भगवान क्रृष्ण को अब तो सुनात के मंदिर में फेसला हुआ है ज्यानवापी देवस्थान के बारें में अब न्यायय भी इस भात को बार भार opener के मुझ करके बता रही है यह सारे आपके यह जितने भी गलत काम किये ये कांग्रेस ने किये आप सब के माध्यम से एक बार फिर आज इस विकास की बेठक में और एक बड़ी सभा में आपके बीच एक और गोश्टना करने जा रहा हूं हमारे यहाँ पर माधनी प्रधान मंत्री के द्वारा सेना की भरती को लेकर के बड़े पेमाने पर अगनी वीर योजना प्रारंब की गई उस अगनी वीर योजना के माध्यम से हमारे अपने देश की सेना को एक तरसे युवा बना दिया गया काल के प्रवा में बहुत सारे प्रकार के सडियंत्रों के अधार पर आप अंदाज लगा लो कभी आप कभी कल्पना कर सकते हो क्या इतना बड़ा 142 क्रोड़ आबादी का देश और इस देश की सेना की जो हमारी क्योंकि उसमें हमारे अकेले बसकी बात नहीं है संयुक राश्तंग और भहुत सारे नियुमों के अधार पर हमको संख्या लिमिटेड रखना है तो केवल थल सेना जल सेना वायू सेना सम्मिला करके इनकी संख्या अगर आपको मालू हो तो मैं आपको बताना चाहूँगा अगर नहीं जानकारी हो तो केवल साले 13 लाख इनकी की हिम्मत रखती है और हमारे अंदर देश के अंदर भी कोई भी प्राकरति का आपड़ा आजाए सभी प्रकार के आपड़ा से निमटने का माद्दा रखती है एकिनी सेना को जवान बनाये रखने के लिए सेवा में सेना में नया खून लाने के लिए मानी मोदी जी ने एक करने के अधार पर उनकी प्रशिक्षन की जरुब्स भी है कि हमको मालूम है कि हमारे आज की समय में यह गणित के फिजिक्स के केमेस्ट्री के कई विषयों को ले करके और स्हामाणु विषये को हमारे बच्चे अगर ट्रेनिंग नहीं पाता हैं पहले से तो सब की भरती नहीं हो पाती तो हमने आज ये नई योजना लांच किये अब लगबग प्रती बेश में 360 घंटे का निसूल के प्रशिक्षन मतवरेश सरकार चालू करने जा रही है जिसको आज घोशना करना वो सारा पैसा सरकार उठाएगी हमारे बच्चे निसूल कोचिंग क्लासेश जाइन करेंगी वो निसूल कोचिंग क्लासेश के बलबूते पर उनको रोजगार मिलेगा है सरसो की है और काई काई की है जो जो भी है सबी लोगों के लिए जो भी कोई नई फेक्टरी या नया योजना खुलना चाहेगा हमारी सरकार उसको सबसीडी भी देगी इसके साथ साथ और भी रेडिमेट गार्मेंट्स के हमारे दूसरे जैसे कॉटन के इंडस्टियां है उसमें रोजगार भोत है जैसे जैसे अपने या उज्जेन में हमने खुलवई है कि लगबक रेडिमेट गार्मेंट्स के माध्य से प्रती मजदूर 5,000 रुप्या मैना 10 साल तक हम उसकी सब्सिडी देते हैं अगर यहां कोई फेक्वी लेका लगाना चाहेगा यह की यही घोष्टना में मुरना के लिए करता हूं जाकि यहां पर बड़े पेमनाय पर रोजगार मिले हम ऐसे कई सारे घटना करें हो कई सारे रोजगार के नए आउसर खोजना चाह रहे हैं जिसके कारण से हमारे अपने काम धंदे चलते जलते जो अलग से बेरोजगार है उसके जीवन में भी सुख का सूरज निकले गिरगाय का अपने कारिकरम बताया है शियोपुर जिले के लिए क्या गोरस छेत्र है गोरस छेत् अपरा में उसके जातियों में कई लिए जो हमारे अपने दुरभाग से पशू विभाग ने पुड़ाने समय में कुछ पाप किये हमारी देशी गायें शुरू से बहुत पवित्र रहती उनकी छमता उनकी अपनी होसारी विशेस्ता होती लेकिन जाने अनजाने उस जो हमस नसले की गाये सुद्ध रहें इसका एक बड़ा प्रोजेक्ट चला रहा है आप अंदाज लगा लो बेल्जियम अपनी गिर नसलों के अधार पर कहां से कहां चला गया दुनिया में बहुत बड़ा दूद उत्पादक देश बन गया लेकिन हमारे नसले की गाये हम अपने या समय के हिसाब से भी दूद उत्पादन में भी आगे बड़े इसलिए सहकारिता छेत्र के अंदर भी यहां पे बड़ी संभावना है मैंने अधिकारियों से निर्देश दिये हैं कि आप सब सहकारिता के छेत्र के बड़े प्रोजेक्ट बनाए और यहां दूद उत्पादन करने वाले किसानों को भी लाब मिलें, उनकी आई भी अलग से बढ़ें, उनके जीवन में भी बदलाव आए, ऐसे कई कामों के लेकर के बहुत सारी बाते आज हमने कही है, लेकिन सबसे अदा प्रेम तो मैं आपको इस बात के लिए धन्यवाद दिता हूँ, कि मैं अपने इस कारिकरम में जब आया, तो क्या बजार, क्या यहां की बेठक, क्या हमारे अंदर की बेठक, सब दूर एक मुरेना में अलग समक दिखाई दी, आपने अलग से जो आनंद दिया है, मैं आपका दोई हाज जोड के आभार मानता हूँ, मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बा मानित किया है, आने वाले समय में इनके पाप का एक एक पाप का एक एक बार से अपने मतदान के अधिकार से हिसाब चुकता करेंगे, बोला आप सब तयार है, तो मेरे साथ बोला जैजैश्री राम, जैजैश्री राम, जैजैश्री राम, भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद मानिनी मुख्यमंत्री जी आपके ओजस्वी वच्छनों के लिए आपने चम्बल की शौरिता से हम सभी को रूबुरू कराया और निश्यत ही आपके मार्क दर्शन में मध्यप्रदेश शहुम की विकास की ओर अग्रसर बढ़ेगा और कारकरम के अंतिम पड़ाव में मैं आग्रे करना चाहूंगी मानिनी मुख्यमंत्री जी से कि वे हितलाव वित्रन करने की कृपाई